Hello everyone, myself Rajeshwar Singh. आज इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Levels of Government के बारे में कि अब आपने Levels of Government को समझना है कि कौन कौन से लेवल्स होते हैं गवर्नमेंट में, ठीक है। तो पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि गवर्नमेंट काम करती है, डे टू डे डिसीजंस को लेना, सोशल इश्यूज़ को संभालना, फिर उसके बाद बॉर्डर पर हमारी रक्षा करना, लोगों के बीच का डिस्प्यूट को ख़त्म करना, डिस्प्यूट मतलब कोई प्रॉब्लम्स जो होती है उसको ख़त्म करना, किसी प्रकार का अगर डिज़ास्टर आ जाता है तो वहाँ पर लोगों को मदद करना, ये सारे काम गवर्नमेंट करती है। तो अब आपने ये भी देखना है कि गवर्नमेंट इतने सारे काम कैसे करती है। तो गवर्नमेंट की अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन होती हैं, ठीक। अब अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन के अलावा भी गवर्नमेंट अपने काम को इल्ज़ाम देती है, अपने काम को अलग-अलग लेवल पर डिवाइड कर देती है। कैसे अलग-अलग लेवल पर डिवाइड कर देती है, तो अब हम वही पढ़ेंगे Levels of Government के बारे में, ठीक है। तो मेनली कौन कौन से लेवल होते हैं गवर्नमेंट के? नेशनल लेवल जिसे हम सेंट्रल लेवल भी कहते हैं, फिर स्टेट लेवल और लास्ट वन लोकल लेवल जिसे हम डिस्ट्रिक्ट लेवल भी कहते हैं। तो इस तरह गवर्नमेंट क्या करती है, अपने आप को अलग-अलग लेवल पर डिवाइड कर देती है। क्यों डिवाइड कर देती है? कि इतना बड़ा देश है, देश को चलाना है, तो गवर्नमेंट अपने आप को डिवाइड कर देती है लेवल्स पर। अब देखो क्या है, इंडिया, ठीक है। इंडिया क्या है, vast country. India is a vast country. Vast country मतलब बहुत बड़ी कंट्री। अब इतने बड़े कंट्री को, इतने बड़े देश को आप कैसे चलाओगे? अब ऐसा तो नहीं है कि आप दिल्ली में बैठकर पूरे देश को चला सकते हो, ठीक है। आपको हर जगह क्या करना होगा, आपको हर जगह आपको एडमिनिस्ट्रेटर पहुंचाना होगा, ठीक है। अब देखो क्या है कि how government manage to do all this, कि अब गवर्नमेंट ये सब कैसे मैनेज कर देती है। तो गवर्नमेंट क्या करती है, government works at different level. तो गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट अलग-अलग लेवल पर काम करती है। अब वो कौन कौन से लेवल होते हैं, नेशनल लेवल जिसे हम सेंट्रल लेवल कहते हैं, state level and local level. तो गवर्नमेंट के तीन लेवल होते हैं, ठीक है। नेशनल लेवल जिसे हम सेंट्रल लेवल बोलते हैं, state level and local level जिसे हम डिस्ट्रिक्ट लेवल कहते हैं। तो लोकल लेवल क्या होता है, the government means in your village, town और लोकेलिटी। अब जो लोकल गवर्नमेंट है, और लोकल गवर्नमेंट क्या होती है, जैसे गांव में पंचायत वगैरह होगी, टाउन में म्यूनसिपालिटी से होगी, ये क्या हमारी लोकल गवर्नमेंट है। The state level would mean that which covers an entire state like Haryana, Assam. अब स्टेट लेवल क्या होगी, जो एक पर्टिकुलर स्टेट, ठीक है, हरियाणा हो गया, असम हो गया, आंध्र प्रदेश होगी, जो पर्टिकुलर स्टेट की क्या होगी, स्टेट लेवल गवर्नमेंट होगी। And the national level relates to the entire country. अब जो नेशनल लेवल गवर्नमेंट होती है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, वो क्या करती है, पूरी कंट्री को वो पूरी कंट्री को रिप्रेजेंट करती है, पूरे देश को संभालती है, ठीक है, पूरे देश को वो चलाती है। तो देखो यहाँ पे क्या है, नेशनल लेवल पे ये क्या हमारी नेशनल लेवल गवर्नमेंट जो दिल्ली में हमारी पार्लियामेंट, ठीक है, वो क्या करती है, पूरे कंट्री को चलाती है। अब स्टेट लेवल क्या होती है, स्टेट लेवल जो पर्टिकुलर स्टेट को चलाती है, ठीक है। जैसे जम्मू एंड कश्मीर क्या थी, पहले स्टेट थी, अब क्या हो गया उसको यूनियन टेरिटरी में डिवाइड कर दिया। जैसे मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, ये क्या है स्टेट। अब इनकी क्या होती है, स्टेट गवर्नमेंट होती है। और डिस्ट्रिक्ट लेवल जो लोकल लेवल क्या होती है, जो स्टेट के अंदर जो डिस्ट्रिक्ट्स होती हैं, ठीक है, तो ये क्या है हमारी डिस्ट्रिक्ट लेवल गवर्नमेंट, जो छोटे छोटे क्या होते हैं डिस्ट्रिक्ट होती है। जैसे हमारे उधमपुर डिस्ट्रिक्ट है, रामबन है, चनैनी है, तो यहाँ की क्या होती है अपनी गवर्नमेंट होती है, ठीक है। तो गाँव में क्या हो गया, जब पंचायत होती है, अब गाँव में काम करवाना है तो गाँव में कौन काम करवाता है, पंचायत कर, काम करवाती है, ठीक है। तो ये क्या थी आपकी Levels of Government. गवर्नमेंट कितने लेवल्स की होती हैं, तीन लेवल होते हैं, ठीक है। कौन कौन से, national level, state level and local level. I hope आपको ये Levels of Government समझ आया होगा, ठीक है, कि स्टेट लेवल में कौन काम करता है, नेशनल लेवल में कौन काम करता है, लोकल लेवल में कौन काम करता है। तो इस, इस चैप्टर में, इस क्लास में आप लोकल लेवल गवर्नमेंट के बारे में पढ़ोगे, मीन्स डिस्ट्रिक्ट लेवल गवर्नमेंट के बारे में पढ़ोगे। नेक्स्ट क्लास में सेवन्थ में आप स्टेट लेवल के बारे में पढ़ोगे और एट्थ में आप नेशनल गवर्नमेंट के बारे में पढ़ोगे। Okay student, thank you.